दोस्तों, Astrobelief Astrology में आपका स्वागत है। मैं विवेक दुबे। दोस्तों, आज बात करेंगे लियो एसेंडेंट। आप देख सकते हैं, यानी कि सिंह लग्न में Rahu को किस तरह से देखना है, पॉजिटिव नेगेटिव कैसे समझना है। काफ़ी हद तक काफ़ी डिटेल में मैं ये वीडियो करता हूँ दोस्तों। अभी तक मैंने कर्क राशि पे की है। वीडियो थोड़ी बड़ी होती है, आपको पता ही होगा, लगभग 45 मिनट तक चला जाता है वीडियो बनाने में। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इससे थोड़ा मुझे भी पॉजिटिव होप्स मिलते हैं कि लोगों को पसंद आ रही है जो चीज़ें हैं। और दोस्तों, बहुत सारे कॉम्बिनेशन बता सकता हूँ, लेकिन कभी भी कोई भी प्लैनेट के बारे में ना हंड्रेड परसेंट सारा चीज़ बताना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इतने कॉम्बिनेशन से अगर मैं कॉम्बिनेशन बताऊँ ना, हज़ारों कॉम्बिनेशंस निकल जाते हैं। लेकिन जो महत्वपूर्ण कॉम्बिनेशन है, महत्वपूर्ण प्लेसमेंट्स है, मैं आपको बताता चलूँगा, उसको समझिएगा। और वीडियो का खास करके क्या होता है कि लोग आते हैं डायरेक्टली जहाँ पे उनका Rahu प्लेस्ड है उस वहाँ की इन्फॉर्मेशन लेने लेके चले जाते हैं। तो मेरा ये कहना है कि शुरुआत के 20-25 मिनट ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं नक्षत्रों और साइन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताता हूँ जो कि आपको समझने में आसानी कर देगा कि आगे से आपको Rahu को देखना कैसे है, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दोस्तों, अगर आपने मेरे Instagram प्रोफाइल पे विजिट नहीं किया, एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा। Astrology से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल पोस्ट मैं वहाँ पे ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे शेयर करता हूँ, जो कि शायद आपको अच्छे लगेंगे। तो एक बार विजिट ज़रूर कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और, और भी जो टॉपिक्स हैं लाइक फॉरेन सेटलमेंट या फिर पैसे को चार्ट में कैसे देखना है, लव रिलेशनशिप, मैरिड लाइफ, या फिर पंच महापुरुष योग, विपरीत राजयोग, इन सारे वीडियोस Rahu को चार्ट में कैसे देखें, जेमस्टोन कौन सा धारण करें, ये सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियोस आपको मेरे चैनल पे आसानी से मिल जाएंगे। काफ़ी सारा मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, एक बार आप देख सकते हैं, आपके कैटेगरी वाइज आप चेक करके देख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों, टॉपिक पे आता हूँ। मैंने हर बार दोस्तों हर एक Rahu के वीडियो में, जैसे कि अभी तक मैंने कैंसर तक ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है, तो हमेशा मैं कहता हूँ कि सूर्य चंद्रमा जितने मजबूत होंगे आपके कुंडली में, उतना ही Rahu आपको कम परेशान करेगा। अब बात आती है कैंसर और लियो की। जब तो लियो में तो जैसे कैंसर में चंद्र चंद्र देवता स्वामी थे, यहाँ पे लियो है तो सूर्य देवता इस लग्न के स्वामी हुए। पाँच नंबर लिखा हुआ है पहले भाव में, ये पहला भाव है, यहाँ पे पाँच नंबर लिखा है, this is first house. तो पहले भाव में पाँच नंबर लिखा है, तो ये कुंडली हुई सिंह लग्न की। सिंह लग्न में दोस्तों, जैसे मैंने हमेशा कहा है, सूर्य चंद्रमा हर एक, ये हर एक लग्न के लिए अप्लीकेबल है, बट यहाँ पे जैसे कि सूर्य खुद ही मालिक है, तो एक चीज़ आपको आज मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। आपको इतना तो पता होगा सूर्य मेष में उच्च के होते हैं और पांचवा भाव उनका स्वराशि का होता है, तो यहाँ पे वो काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं। और ये ये मैं साइन बता रहा हूँ पहले, इस ऐसे भाव मत पकड़िएगा, फिलहाल साइन समझ लीजिए। एरीज, लियो, कैप्रिकॉन में लगभग सूर्य बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, ठीक है। अब भाव समझने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ। ये कुंडली का साउथ है, ये कुंडली का नॉर्थ, ठीक है। तो ये साउथ है, ये नॉर्थ है। तो सूर्य कभी भी ना इस तरफ ज़्यादा अच्छे होते हैं, साउथ की तरफ सूर्य। अब इसमें एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस को मत पकड़िए सिर्फ, यानी पहले भाव में अच्छा का, इलेवेंथ में अच्छा करते हैं, टेंथ में बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, नाइन्थ में भी बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। ये इन जगहों पे सूर्य हैं तो ज़्यादातर बेस्ट परफॉर्मेंस होती है, सूर्य बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और कुछ हद तक सेकेंड हाउस में ठीक ठाक परफॉर्म करते हैं, ठीक है। सेम इसी तरह अगर बात करें चंद्रमा की, चंद्रमा हमेशा इस तरफ अच्छा होता है ज़्यादातर। चंद्रमा सबसे अच्छा चौथे में होता है। अब साइन मत पकड़िएगा, स्कॉर्पियो साइन यहाँ पे नीच का हो जाएगा, लेकिन बता भाव के हिसाब से समझा रहा हूँ। इन सब जगहों पे अच्छा होगा, इन सब जगहों पे चंद्रमा अच्छा रिजल्ट देगा और यहाँ पे नाइन्थ हाउस में अच्छा देगा। तो चंद्रमा ज़्यादातर साउथ की तरफ, यानी कि अगर हम ऐसे चार्ट के हिसाब से देखें तो लेफ्ट की तरफ चंद्र नॉर्थ, यानी कि लेफ्ट की तरफ चंद्रमा ज़्यादा है और राइट की तरफ, मैं अपने राइट की बात कर रहा हूँ, तो साउथ की तरफ सूर्य ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। और चंद्रमा की बात करें तो दोस्तों चंद्रमा सूर्य से जितना नज़दीक होगा, यानी कि समझ लीजिए सन आपका यहाँ पे है, अगर चंद्रमा यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, लगभग चार घर आगे चार घर पीछे, ब्रॉड वे में समझ के चलिए, चार घर आगे चार घर पीछे लगभग कमज़ोर होता है, ज़्यादा अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाता है। सूर्य और चंद्रमा के बीच में जितनी दूरी होगी उतना ही अच्छा है, उतना ही रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, उतना ही चंद्रमा स्ट्रांग माना जाता है। अगर तीन घर या चार घर ही दूरी है सूर्य और चंद्रमा के बीच में, तो वो जो चंद्रमा है वो पाप प्रभाव में है, वो बली नहीं है, उसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, उसको मैलेफिक भी कहा गया। बहुत सारे शास्त्रों में ऐसे चंद्रमा को मैलेफिक मून भी कहा गया है, जो कि अच्छा रिजल्ट नहीं देता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि इस लग्न कुंडली में सूर्य चंद्रमा आपने समझ लिया, सूर्य चंद्रमा स्ट्रांग होने, ये देखिए ये रूल मैंने यहाँ पे मेंशन भी किया है, condition and placement of sun and moon, ठीक है। ये हमेशा जितना स्ट्रांग होगा चार्ट में आपका Rahu उतना ही बुरे प्रभाव देने में नाकामयाब रहेगा, अच्छे प्रभाव आपको देगा, ठीक है। अब चेक कैसे करना है, बहुत ही सुंदर सा रूल है, बहुत सिंपल सा रूल है। प्लैनेट कॉम्बिनेशन फ्रॉम साइन, जिस भी प्लैनेट की साइन है, मान लीजिए देखिए यहाँ पे छह नंबर है तो ये वर्गो साइन है, वर्गो साइन के मालिक आपको पता है, जैसे ये वर्गो साइन है, वर्गे वर्गो साइन के मालिक है मरकुरी। तो मरकुरी कहाँ पे बैठा हुआ है वो देखना है पहले। दूसरा प्लैनेट कॉम्बिनेशन फ्रॉम नक्षत्र, कॉम्बिनेशन क्या होता है मैं बताऊंगा। प्लैनेट कॉम्बिनेशन नक्षत्र नहीं, किसके नक्षत्र में Rahu किसके नक्षत्र में बैठा हुआ है, तो जिस किसी भी एक प्लैनेट के नक्षत्र में बैठा होगा तो वो प्लैनेट की कंडीशन क्या है उस चार्ट में, वो उस प्लैनेट की प्लैनेट की प्लेसमेंट क्या है इस चार्ट में, नेगेटिव है पॉजिटिव, वो देखना है। और वो किस घर का लॉर्ड है, मतलब जैसे एग्जाम्पल मान लीजिए यहाँ पे बुध के नक्षत्र में Rahu बैठा हुआ है, यहाँ पे जहाँ पे मैंने टिक किया छः नंबर, यहाँ लिखा आपका दूसरा भाव है, वो दूसरे भाव में वर्गो साइन में आपका Rahu बैठा हुआ है। अब मान लीजिए मरकुरी को पहले साइन के हिसाब से मैं देखूंगा तो पहले मैं देखूंगा कि कहाँ पे है। मान लीजिए आपका मरकुरी यहाँ पे बैठा हुआ है, तो कॉम्बिनेशन क्या आई two nine two six two nine eleven की कॉम्बिनेशन, कि ये जो साइन है ये भी मरकुरी की है, तो साइन वाइज जो कॉम्बिनेशन आ रही है मरकुरी की, मतलब टू नाइन इलेवन यानी Rahu का ये कॉम्बिनेशन तो अच्छा है, ठीक है। अब नक्षत्र हम देखेंगे, मान लीजिए जैसे यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ते हैं लगभग सूर्य, मान लीजिए सूर्य के नक्षत्र में बैठा हुआ है और मान लीजिए सूर्य यहाँ पे बैठे हुए हैं आपके, सन आपका यहाँ पे सिक्स हाउस में, तो सन तो नक्षत्र के हिसाब से जो Rahu का जो रिजल्ट आएगा वो कैसा आएगा, टू वन और सिक्स, यानी कि दूसरे भाव में Rahu खुद है उसका आएगा, पहले भाव का स्वामी सूर्य उसका आएगा, और यहाँ पे उसकी प्लेसमेंट आ गई सन की, उसका आएगा, ठीक है। तो इस तरह से समझना। अब मैं आपको ये कॉम्बि कैसे देखा जाता है मैंने आपको साधारणतः समझा दी। अब बैड कॉम्बिनेशन यानी जब भी कोई भी प्लैनेट दो त्रिक भाव से संबंध बना ले, यानी कि मान लीजिए आपके कॉम्बिनेशन Rahu के कॉम्बिनेशन निकाल रहे हो उसमें छः बारह आ गया, Rahu के कॉम्बिनेशन नक्षत्र द्वारा या मान लीजिए प्लैनेट साइन के द्वारा छः बारह आ रही है, तो वो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट आपके लिए ऑलमोस्ट नेगेटिव हो गया। उसी तरह बारह छः आ जाए या आठ बारह आ जाए, ये समझ लीजिए तीन त्रिक हाउसेज आपको तो पता होगा, ये त्रिक भाव है, ये छठवां भाव होता है, ये आठवां भाव होता है, ये बारहवां भाव होता है। तो छः आठ बारह हमेशा नेगेटिव काउंट, नेगेटिव भाव कहते हैं। नेगेटिव का कहने का मतलब ये होता है कि इस भाव से जुड़े जो तत्व हैं उसमें संघर्ष ज़्यादा है, उसमें अचानक आपदा विपदा, अच्छी चीज़ें भी हैं लेकिन बुरी चीज़ें ज़्यादा हैं, इस वजह से इसे त्रिक भाव दुष्ठाना हाउस कहा गया है साधारण भाषा में, ठीक है। तो जब भी Rahu को एक से ज़्यादा यानी कि बारहवें में बारहवें और आठवें, छठवें और बारहवें, दो ऐसे मैलेफिक हाउसेस का कॉम्बिनेशन आ गया, वाया नक्षत्र वाया साइन, आगे एक वाया नक्षत्र आया फिफ्टी परसेंट वो नेगेटिव हो गया, वाया साइन भी वही आ रहा है फिफ्टी परसेंट और नहीं, यानी कि ऑलमोस्ट Rahu आपके लिए नेगेटिव हो गया। अब वाटर साइन में आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने मेंशन किया वाटर साइन में Rahu अच्छा परफॉर्म नहीं करता है, खास करके स्कॉर्पियो में। After that second number is Cancer, third one is Pisces. ये आप इसको आ, एक तरह से समझ सकते हैं। सबसे ज़्यादा स्कॉर्पियो में बुरे रिजल्ट देता है ज़्यादातर, उसके बाद कर्क राशि यानी कैंसर में कुछ हद तक रिजल्ट खराब मिलेंगे, फिर पाइसेस में थोड़ा रिजल्ट उसके खराब होते हैं। वाटर साइन में Rahu बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं करता है, ठीक है। सबसे अच्छा अर्थ एयर साइन में वो ज़्यादा अच्छा होता है। फायर साइन में डिपेंड्स प्लानिटरी पोजीशंस क्या है और चार्ट में फायर साइन की प्लेसमेंट क्या है, ठीक है।
उसके बाद इस कुंडली में Saturn is the most malefic planet. Obviously Singh लग्न है तो इसमें शनि जो है वो एक तरह से मैलेफिक हाउसेस के स्वामी होते हैं। जुपिटर को भी लिखा लिया गया है, जुपिटर को मैंने येलो रखा है क्योंकि डिपेंड्स जुपिटर की प्लेसमेंट, क्योंकि जुपिटर का जो मूल त्रिकोण साइन है फिफ्थ हाउस में आता है जो कि बहुत पॉजिटिव है। तो जुपिटर इस कुंडली के लिए एक तरह से योग का योग कारक की जैसे बोलते हैं ना, बहुत पॉजिटिव प्लैनेट जो भाग्योदय कारक जो होते हैं, तो वो पंचम भाव लक्ष्मी स्थान के स्वामी बन जाते हैं। तो इसलिए जुपिटर पॉजिटिव है, लेकिन वो अष्टम भाव के स्वामी भी हैं, इसलिए उनको येलो किया है मैंने, यानी कि वो depend upon the Jupiter position हम डिसाइड करेंगे कि जो Rahu की प्लेसमेंट जुपिटर के साथ क्या रंग लाएगी, जुपिटर के नक्षत्र में हो या जुपिटर के साइन में बैठा हो उस केस में, ठीक। सेम मून जो है यहाँ पे बारहवें भाव का स्वामी है। देखिए दोस्तों, बहुत सारे क्लासिक्स में बहुत जगह यही आ, माना जाता है और ये बहुत बार बहुत लोग का मानना, सबके अपने अपने व्यूज़ होते हैं। ज़्यादातर लोगों का कहना होता है जैसे कि ल्यूमिनरीज यानी सन और मून, उनको छः आठ बारह का दोष, इसको दोष बोलते हैं, जैसे कि त्रिक भाव है तो त्रिक उनको उनका कहना होता है कि त्रिक भाव का स्वामी है चंद्रमा, लेकिन बुरे फल नहीं देगा। लेकिन जहाँ तक मैं मानता हूँ बुरे फल देता है। बारहवें भाव का स्वामी है तो बारहवें भाव का स्वामी होने के लॉर्डशिप होने के नाते बारहवें भाव का रिजल्ट चंद्रमा देगा, हंड्रेड परसेंट देगा। जब उसकी दशा अंतर्दशा चलेगी, फील होगा सामने वाले को, बारहवें भाव का रिजल्ट मिलेगा। तो इसीलिए बारहवें भौतिक भाव के स्वामी है चंद्रमा यहाँ पे, इस वजह से मैंने उनको भी यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने रेड किया हुआ है। अब समझना कैसे है, अब ध्यान से समझते जाइएगा, मैं जो जैसे जैसे बोलते जाऊंगा। यहाँ पे मैं ये बता रहा हूँ Rahu पॉजिटिव है नेगेटिव ये ज़्यादा बता रहा हूँ, फल क्या होंगे शॉर्ट में बताता जाऊंगा, आप उससे जोड़ सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। लेकिन इसके लिए बेसिक्स यानी कि हर चार्ट में हर भाव का क्या मतलब होता है ये आपको पता होने चाहिए पूरे चार्ट के, तब आप अच्छे से समझ पाओगे, जोड़ पाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं Rahu मान लीजिए आपके पहले घर में यहाँ पे बैठा हुआ है, ठीक है, Rahu इन फर्स्ट हाउस। तो इसकी अगर रिजल्ट के हिसाब से मेजरली मेरे Instagram पे मैंने लगभग Rahu के हर एक रिजल्ट्स मैंने बताए हुए हैं, कौन से घर में क्या होता है। आप चाहिए तो Instagram पे एक बार इसके लिए विजिट कर सकते हैं, बट स्टिल यहाँ पे मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। Rahu पहले भाव में इंसान जो होता है बहुत ही अटेंशन सीकिंग हो जाता है, बहुत ज़्यादा अटेंशन पाने की कोशिश करता है। वो चाहता है कि समाज में उसकी उन्नति को लोग बहुत ज़्यादा गौर करें, यानी कि उसकी जो लाइम, मतलब हमेशा लाइमलाइट के चाहत में रहता है, यानी कि वो उसकी तरक्की लोग देखें, उसकी तरक्की पे गौर करें और उसको उसके लिए अप्रिशिएट करें। तो Rahu अगर फर्स्ट हाउस में होगा, पर्सन काफ़ी अटेंशन सीकिंग होता है, यानी कि लोगों का ध्यान अपनी तरफ चाहता है कि वो जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसकी तरफ ध्यान दें। Rahu फर्स्ट हाउस में होता है तो इंसान <clears throat> जब अपनी बात आती है वो सामने वाले को धोखा देने से नहीं चूकता है। <coughs> सॉरी, इस चीज़ को आप ऐसे समझ सकते हैं कि Rahu पहले भाव में है, पर्सन तभी तक आपका साथ देगा जब तक उसके अपने फ़ायदे की बात नहीं है। जहाँ पर उसके अपने फ़ायदे की बात आएगी, बहुत ज़्यादा चांसेस है वो आपको डिच कर दे या फिर आपसे बोल के वहाँ से मौका लेके निकल जाए। तो Rahu ये पहचान है। पहले भाव में Rahu आदमी अपनी अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल नहीं कर पाता, अपने डिज़ायर्स को कंट्रोल नहीं कर पाता है। बहुत ज़्यादा असीमित इच्छाएं उसकी रहती हैं और बोलते हैं ना उसके लिए नाश, उसके लिए मतलब बस, ये शब्द बोलते हैं ना बस हो गया, ये शब्द उसके जीवन में बहुत कम होता है डिज़ायर्स को लेके, खास करके मेटलिस्टिक दुनिया में जो भोग है, भोग विलास को लेके खास करके, ठीक है। तो Rahu पहले भाव का ऐसा होता है। अब ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है कैसे देखना है? पहले तो देखना है साइन, पहला रूल साइन, जैसे मैंने लिखा है साइन किसकी है, पाँच नंबर लिखा है, साइन सूर्य देवता की है, तो सूर्य देवता की प्लेसमेंट देखनी है। सन आपको बता दूं, अगर यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे है तो लगभग ये सन जो है बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं देंगे, और यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे उनका वो नीच के हो जाते हैं, सात नंबर साइन है तुला राशि में, वो नीच के हो जाते हैं। तो इन सब जगहों पे अगर सूर्य है तो रिजल्ट Rahu के लगभग जो है, यानी आप समझ लीजिए फोर्टी परसेंट रिजल्ट जो है वो खराब हो गए, ठीक है। अब उनका नक्षत्र देखना है। यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे केतु का नक्षत्र पड़ेगा, यहाँ पे शुक्र का नक्षत्र पड़ेगा और यहाँ पे सूर्य देवता का अपना नक्षत्र भी पड़ेगा थोड़ा सा, यानी कि लगभग तीन डिग्री बीस मिनट का उनका भी नक्षत्र पड़ेगा अंतिम में। तो यहाँ पे तीन प्लैनेटरी नक्षत्र, यानी कि मान लीजिए Rahu यहाँ पे राशि भी सूर्य की है और नक्षत्र भी सूर्य के ही, मतलब सूर्य के ही नक्षत्र में बैठे हुए, तो बहुत ज़्यादा चांसेस होगा। तो आपको सिर्फ सूर्य को देखना पड़ेगा और सूर्य की प्लेसमेंट मैंने आपको समझा दी, ये मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा दोस्तों कि सूर्य की प्लेसमेंट कहाँ पे ख़राब है, ये मैंने ख़राब बता दी कहाँ पे अच्छी, यहाँ पे अच्छी होगी, यहाँ पे बहुत अच्छी होगी, यहाँ पे बेटर होगी और कुछ हद तक यहाँ पे, इन सब जगहों पे, और यहाँ पे फिफ्थ हाउस में भी ठीक ठाक रिजल्ट आएगा। इन सब जगहों पे जहाँ पे मैंने राइट टिक किया हुआ है उन सब जगहों पे सूर्य अगर प्लेस्ड है और Rahu यहाँ पे बैठा है तो लगभग रिजल्ट अच्छे आएंगे। और अगर ऐसा केस है कि Rahu सूर्य के ही नक्षत्र, जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे सूर्य का, इस राशि में सूर्य का नक्षत्र भी पड़ता है, तो अगर Rahu सूर्य के नक्षत्र में भी है, मतलब नक्षत्र वाइज भी सूर्य सूर्य ही है और राशि वाइज भी सूर्य ही है, तो उस केस में आपको ये देखना है, अगर सूर्य की प्लेसमेंट इसी तरह से समझनी है। क्रॉस जैसे मैंने बताया, Rahu के साथ ना बैठे हो ध्यान देना, या सातवें भाव में यहाँ पे केतु के साथ ना बैठे हो, ये सब ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो अच्छा रिजल्ट देगा आपको, बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। जिस प्लेसमेंट मैंने क्रॉस किया वहाँ पे नहीं होने चाहिए, ध्यान दीजिएगा। और जो मैंने बताया केतु के नक्षत्र में हो तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी खास। केतु के नक्षत्र में अगर Rahu यहाँ बैठा है तो हाँ थोड़ा सा एक दिक्कत आएगी, आदमी अपने आप को एक्सप्रेस करने में बहुत प्रॉब्लम आएगा, सामाजिक सामाजिक तौर पे थोड़ा सा हो सकता है कुछ ऊंच नीच हो जाए उसके जीवन में, यानी कि डिफेम का सामना पड़, करना पड़ सकता है कुछ हद तक। अदरवाइज केतु के नक्षत्र में रहेगा कोई खास दिक्कत तो नहीं आएगी। शुक्र के नक्षत्र में रहेगा जब वीनस, यहाँ पे वीनस का भी नक्षत्र पड़ेगा दोस्तों, तो वीनस के नक्षत्र में जब रहेगा तो वीनस की प्लेसमेंट भी समझा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, रिपीट नहीं करूंगा। वीनस इस कुंडली में अगर यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, कुछ हद तक यहाँ पे, ये सारी प्लेसमेंट जो है अच्छी प्लेसमेंट है वीनस की। वीनस अगर इन सब जगहों पे है, इवन यहाँ पे भी ठीक ठाक रिजल्ट करेगा। फोर्थ हाउस में अगर वीनस है तो भी ठीक ठाक रिजल्ट देगा, नाइन्थ हाउस में अच्छा रिजल्ट देगा। इन सब जगहों पे वीनस है आपका तो आपको अच्छा रिजल्ट देगा, यानी कि अच्छा का मतलब हो गया बेटर रिजल्ट मिलेंगे। आप कॉम्बिनेशन देख लीजिएगा, इधर इधर आप देख रहे हैं ना, इधर गुड कॉम्बिनेशन मैंने लिखा हुआ है, two six eleven, two six ten, two eleven, ये सब अच्छे पैसे का कॉम्बिनेशन है। Rahu आपको बता दूं, रिलेशनशिप, लव अफेयर्स के लिए नहीं अच्छा होता है, शादीशुदा पार्टनरशिप, इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा नहीं होता है। रा, Rahu सिर्फ पैसा, मेटरलिस्टिक भोग विलास के लिए अच्छा है। हम जहां भी मैं Rahu अच्छा बोलूंगा बस इसी के लिए अच्छा है, समझ लीजिए। इमोशंस के लिए, रिलेशनशिप्स के लिए Rahu अच्छा प्लैनेट नहीं है, ये आप समझ जाइए, ठीक है। तो शुक्र अगर इन सब जगहों पे है तो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, खास करके इस जगह पे, इस जगह पे और इन सब जगहों पे बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे, ठीक है। तो शुक्र की ये प्लेसमेंट ध्यान दीजिएगा, और कहाँ नहीं होने चाहिए वो आप वो मैंने आपको बता दिया। Rahu केतु के साथ में ना बैठे हो, ये ध्यान दीजिएगा। और जहाँ पे मैंने टिक नहीं किया था यहाँ पे नहीं होने चाहिए, और मुझसे यहाँ पे नहीं होने चाहिए, ऑब्वियसली यहाँ पे भी नहीं होने चाहिए, इन सब जगहों पे शुक्र नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये हो गया Rahu की, मैंने फर्स्ट हाउस क्लियर कर दिया। Rahu आपका सेकंड हाउस में है। अब मैंने यहाँ पे सेकंड हाउस में साइन किस किया है, मर्कुरी की। मर्कुरी जो है आपको देखना पड़ेगा कहाँ पे अच्छे होते हैं, एक ही बार बताऊंगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। मर्कुरी एट्थ हाउस में, ट्वेल्थ हाउस में, या फिर इवन इलेवेंथ हाउस में, नहीं इलेवेंथ हाउस में ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ये खास करके इन तीन जगहों पे नहीं होंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और बहुत अच्छे रिजल्ट्स कहाँ पे आएंगे, यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे, यहाँ पे अच्छे रिजल्ट आ जाएंगे, यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे मर्कुरी के, यहाँ पे भी ठीक ठाक रिजल्ट देगा, यहाँ पे भी ओके ओके रिजल्ट आएगा। ऑलमोस्ट सबसे बेहतरीन रिजल्ट मैं कहूँगा यहाँ पे इन तीन भावों में सबसे बेस्ट रिजल्ट देगा। और जहाँ पे क्रॉस किया है मैंने वहाँ पे बुध नहीं होने चाहिए, ठीक है। बुध को Rahu सेकंड हाउस में होगा तो बुध को पहले पॉजिटिव के नहीं, बुध को यानी साइन के हिसाब से आपको देख लेना। अब नक्षत्र, नक्षत्र यहाँ पे जो पड़ेंगे वो सूर्य के नक्षत्र पड़ेंगे, चंद्रमा के नक्षत्र पड़ेंगे और मंगल देवता के पड़ेंगे। सूर्य के नक्षत्र में पड़ेंगे, मैंने सूर्य बताया आपको कैसे देखना है। चंद्रमा के नक्षत्र में पड़ेंगे बता दे रहा हूँ आपको। अगर Rahu यहाँ पे सेकंड हाउस में बैठा है और चंद्रमा के नक्षत्र में, तो चंद्रमा दोस्तों यहाँ पे नहीं होने चाहिए, चंद्रमा यहाँ पे नहीं होने चाहिए, चंद्रमा इवन यहाँ पे नहीं होने चाहिए, चंद्रमा यहाँ पे भी नहीं होने चाहिए, बट यहाँ पे कुछ हद तक ओके चल जाएगा। इसको मैं क्रॉस नहीं करूँगा बिकॉज उनका अपना साइन है, वहाँ पे रहेंगे तो कोई इतना बुरा नहीं है, ठीक ठाक रिजल्ट देंगे, विदेशों से जुड़े चीज़ों के लिए अच्छे हो जाएंगे। इन सब जगहों पे नहीं होने चाहिए और Rahu केतु के साथ नहीं होने चाहिए, ऑब्वियसली सीधी सी बात है। और और कहीं पे भी हैं चंद्र देवता तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो मैंने बताया मंगल देवता, मंगल देवता कहाँ नहीं होने चाहिए वो समझ लीजिए पहले। मंगल देवता यहाँ नहीं होने चाहिए, मंगल देवता यहाँ यहाँ पर नहीं होने चाहिए। इन सब जगहों पे मंगल देवता नहीं, और मंगल देवता कहीं पे भी होंगे, मार्स कहीं पर भी होंगे, हर जगह वो अच्छा रिजल्ट देंगे और सबसे बेस्ट रिजल्ट यहाँ पे मिलेंगे। दूसरे सॉरी दसवें और ग्यारहवें भाव में अगर होंगे तो बहुत बेहतरीन रिजल्ट देंगे। इवन मंगल यहाँ पे बैठ जाए तो भी धन संपत्ति के लिए बहुत अच्छा रहेगा, संपत्तियों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो ये आ, कुछ प्लेसमेंट्स है बहुत अच्छे रहेंगे जहाँ पे क्रॉस किया है। मार्स की प्लेसमेंट, मार्स वहाँ पे होगा तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। हाँ, Rahu सेकेंड हाउस में होता है तो दोस्तों यहाँ पे बैठा Rahu इंसान के खान पान को दूषित करता है, ऐसे व्यक्ति को खान पान अच्छा रखना चाहिए। पेट संबंधी, मुख संबंधी, थ्रोट संबंधी प्रॉब्लम्स उसके जीवन में नहीं आएंगी। यहाँ पे जैसे मैंने खान पान को दूषित करता है और Rahu यहाँ ये परिवार है, यहाँ पे रिलेशन की बात आ जाती है। सेकंड हाउस जो है Wealth का तो है ही, साथ ही साथ यहाँ पे परिवार से रिलेशन भी होता है। तो परिवार से संबंध अच्छे बना के रखने पड़ेंगे, क्योंकि परिवार यहाँ पे क्या होता है कि आपके बोलने से, आपकी वाणी की वजह से अननेसेसरी फाइट्स या फिर कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग ऐसी चीज़ें होती हैं। और बहुत बार ऐसा होता है आपको फैमिली से दूर रहना पड़े, यानी कि फैमिली का फैमिली का सुख जो होता है, फैमिली का सुख जो होता है वो कम करता है Rahu दूसरे भाव में। तो ये कुछ मोटा मोटा चीज़ मैंने आपको बता दिया। अब पैसे के लिए ठीक ठाक रहेगा, लेकिन प्लेसमेंट और ये सारी चीज़ें साइन वाइज और नक्षत्र वाइज, ये दो चीज़ देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि पैसे का भाव है सेकंड हाउस। अब बात करते हैं Rahu अगर तीसरे भाव में हो, तीसरे भाव में अगर Rahu है, तीसरे भाव में अगर Rahu है तो यहाँ पे आपको बता दूं जो नक्षत्र पड़ेंगे पहले तो मंगल के नक्षत्र, Rahu के अपने नक्षत्र और गुरु देवता यानी कि बृहस्पति देवता के नक्षत्र पड़ेंगे। सबसे पहले सात नंबर साइन है, पहले साइन का लॉजिक लगा लेते हैं। शुक्र, शुक्र मैंने आपको बताया कहाँ होनी चाहिए कहाँ नहीं होनी चाहिए, उस हिसाब से पहले देख लीजिएगा। शुक्र की प्लेसमेंट अच्छी है, रिजल्ट अच्छा मिलेगा। उसके बाद आपको देखना है नक्षत्र। नक्षत्र जो मैंने बताया यहाँ पे किसके पड़ेंगे, मंगल देवता के। मंगल देवता कहाँ कहाँ पे अच्छा रिजल्ट देंगे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, कहाँ पे नहीं होनी चाहिए वो भी मैंने आपको बताया।
फिर भी एक बार मंगल देवता इन सब जगहों पे नहीं होने चाहिए, अदरवाइज मंगल देवता कहीं पे भी हो रिजल्ट अच्छा देंगे, ठीक है। तो मंगल की प्लेसमेंट आप देख लीजिएगा, मंगल के नक्षत्र में अगर बैठे हैं, Rahu यहाँ पे अगर स्वाति नक्षत्र यानी अपने ही नक्षत्र में बैठा हुआ है, स्वाति नक्षत्र में, तो अब तो बहुत अच्छी बात है। कम्युनिकेशन के लिए, मार्केटिंग के लिए ये बंदा बहुत अच्छा काम करेगा, ऐसे फील्ड में बहुत बहुत आगे जाएगा। कम्युनिकेशन, मैनेजमेंट, पेपर वर्क वाले, बैक ऑफिस वर्क, इन सब चीज़ों में ये Rahu बहुत अच्छा लेके जाएगा। ये मास कम्युनिकेशन यानी कि कहीं कहीं पे एज अ लीडरशिप क्वालिटी बोलना है, कुछ कहना है, तो Rahu थर्ड थर्ड हाउस में बैठा है स्वाति नक्षत्र में, बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। मार्केटिंग, सेल्स, कम्युनिकेशन से रिलेटेड कोई भी चीज़ लिखना हो, लिख पेपर वर्क हो, इन सबसे रिलेटेड अच्छे रिजल्ट्स देता है। पड़ोसियों से कुछ अनबन हो सकती है, छोटे भाइयों से कुछ अनबन हो सकती है, रिलेशन में थोड़ा बहुत अनबन दे सकता है। तीसरे भाव से जो भी रिलेशन आता है उसमें कुछ ना कुछ खराबी आ सकती है, उस पर ध्यान दीजिए। अदरवाइज Rahu तीसरे भाव का साहस के लिए, पराक्रम के लिए बहुत अच्छा होता है। Rahu अगर फोर्थ हाउस में आ जाए, Rahu फोर्थ हाउस में अगर आ जाए, सबसे पहले साइन मंगल की है, आठ नंबर है, तो यानी स्कॉर्पियो साइन है, स्कॉर्पियो साइन मंगल देवता की। पहला रूल हमारा प्लैनेट कॉम्बिनेशन फ्रॉम साइन। तो मंगल कहाँ पे अच्छे हैं कहाँ पे नहीं अच्छे हैं मैंने बताया है, वो आप देख लीजिएगा कि मंगल कहाँ पे है। मंगल आपने देख लिया सही जगह पे है, अब ये मैंने आपको चार्ट में बताया है मंगल, तो मंगल की प्लेसमेंट पहले देख लीजिए। अब उसके बाद यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ते हैं, यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ते हैं दोस्तों वो बृहस्पति देवता के नक्षत्र पड़ेंगे, वो नक्षत्र पड़ेंगे शनि देवता के और बुध देवता के। तो यहाँ पे गुरु गुरु के नक्षत्र में अगर हुए तो गुरु का देखिए बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा क्योंकि वापस से मैं रिपीट नहीं करूंगा कि वीडियो लंबा हो जाएगा दोस्तों। गुरु के नक्षत्र में अगर है तो गुरु की प्लेसमेंट दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। आपके गुरु बृहस्पति आपकी कुंडली में छः आठ बारह में ना हो और यहाँ पे इनके साथ ही ना बैठा हो, ये भी ध्यान दीजिए। Rahu केतु के साथ ना बैठा, इतना तो कॉमनली मैं समझता हूँ आपको समझ में आएगा। Rahu केतु के साथ ही, Rahu या केतु किसी एक के साथ बृहस्पति ना बैठे हो, ये भी देख लीजिएगा। और इन तीन स्थानों पे बृहस्पति ना बैठे हो तो अच्छा। यहाँ पे बृहस्पति उच्च के हो जाते हैं दोस्तों, लेकिन कोई फ़ायदा खास होगा नहीं क्योंकि आठवें और बारहवें का संबंध बन जाएगा गुरु का, तो फिर वैसे भी वो पॉजिटिव नहीं रह जाएंगे। विपरीत राजयोग लगा के फ़ायदा है नहीं, विपरीत राजयोग तभी काम करेगा जब आपका लग्नेश और चंद्रमा बली होगा, ठीक है। तो बृहस्पति इन सब जगहों पे ध्यान दीजिएगा, मैंने जहाँ पे आपको दिखाया है छः आठ बारह है, जहाँ पे मैंने क्रॉस किया यहाँ पे नहीं होने चाहिए, अदरवाइज कहीं पे भी हो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। हाँ, बेहतरीन रिजल्ट कहाँ पे मिलेंगे, यहाँ पे हो तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। इन सब जगहों पे अगर बृहस्पति बैठे हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, दूसरे, पाँचवें, नौवें, दसवें, ग्यारहवें में।
ठीक है। अब Rahu अगर मान लीजिए शनि के नक्षत्र में बैठा हो तो दोस्तों शनि आपकी कुंडली में ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे और हाँ, इन सब जगहों पे शनि ना हो, यहाँ पे भी ना हो, ध्यान दीजिए यहाँ पे नीचे हो जाते हैं, तो इन सब जगहों पे शनि नहीं होने, यानी छठवें और बारहवें में वो बिल्कुल नहीं होने चाहिए शनि आपके, अदरवाइज ये शनि आपके लिए ऑलमोस्ट नेगेटिव हो जाता है, क्योंकि छठवें का स्वामी है, अगर वो यहाँ पे आके बैठ गया तो शनि ने छः बारह का संबंध बना लिया। मैं आपको शुरुआत नहीं बताया, कोई भी प्लैनेट दो त्रिक भाव से संबंध बना ले तो हम वो नेगेटिव रिजल्ट ही देगा, चाहे दशा आए चाहे अंतर्दशा, उसके रिजल्ट अच्छे नहीं होंगे आपके लिए। दो त्रिक भाव से संबंध कोई भी प्लैनेट बनाए, चाहे वो आप, चाहे वो गुरु हो चाहे वो शनि हो, हाँ शुभ प्लैनेट बनाएंगे तो भी मैलेफिक होंगे, लेकिन उनका मैलेफिक, उनका जो रिजल्ट देने का तरीका है वो उतना क्रूर नहीं होगा। शनि वगैरह का रिजल्ट देने का तरीका क्रूर होता है थोड़ा सा, तो इस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। कभी भी शनि यहाँ बैठ जाए या शनि यहाँ पे बैठे हो तो, और Rahu अगर शनि के नक्षत्र में है तो Rahu ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट नेगेटिव हो गया, क्योंकि फिफ्टी परसेंट साइन से देखना, फिफ्टी परसेंट नक्षत्र से आपको देखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वाटर साइन है, ये चीज़ भूलिएगा मत, बहुत इंपॉर्टेंट है। वाटर साइन में Rahu की थोड़ी जो काबिलियत है वैसे भी कम हो जाती है। स्कॉर्पियो साइन का, स्कॉर्पियो साइन में बैठा Rahu अक्सर अपनी दशा अंतर्दशा में कोई ना कोई ट्रांसफॉर्मेशन, झटका जरूर देता है। आदमी का नया जन्म होता है, याद रखिए, इस दशा में इंसान का नया जन्म होगा। Rahu का, Rahu स्कॉर्पियो में बैठा है, इस इंसान का नया जन्म, उसका पूरा कंफर्ट जोन, चौथा भाव होता है कंफर्ट जोन, मानसिक शांति, माता, भूमि, गाड़ी, वाहन, इन सब चीज़ों से रिलेटेड, यानी कि mom, mom motherly happiness, nourishment, इन सब चीज़ों में बहुत बड़ी दिक्कत आएगी और बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आएगा, स्पेशली अगर उसकी, अगर Rahu की महादशा चल जाए बाईस साल या फिर लगभग चौबीस साल के पहले चल जाए तो, जितना यंग एज में चलेगा उतना ज़्यादा दिक्कत देगा, साधारण भाषा में समझेंगे तो। तो Rahu चौथे भाव में दोस्तों बैठा बैठता हो तो वैसे विदेश यात्राओं के लिए अच्छा होता है, विदेश सेटलमेंट के लिए भी बहुत अच्छा होता है, विदेश में सेटलमेंट वगैरह हो जाती है आसानी से। Rahu चौथे भाव का आपको माता से रिलेटेड कुछ ना कुछ समस्या ज़रूर देता है, या फिर माता के लाइफ में कुछ ना कुछ, मतलब मॉम से रिलेटेड या मॉम के जीवन में जो हैप्पीनेस होगी उसकी कमी आपको खलेगी और मॉम को भी खलेगी। कहीं ना कहीं मॉम से रिलेटेड और आपके बीच में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम, कुछ ना कुछ दूरी ज़रूर देगा और आपको मदरलैंड से दूर लेके जाता है Rahu. हाँ, जिसको विदेश जाना है, विदेश सेटल होना है, उसके लिए Rahu फोर्थ हाउस का अच्छा कॉम्बिनेशन है। अब बात करते हैं Rahu पंचम भाव में। नौ नंबर है, गुरु को देखना है पहले। मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया गुरु की प्लेसमेंट कहाँ कहाँ पे अच्छी होगी, कहाँ पे अच्छी नहीं होगी, ठीक है। आप पहले साइन वाइज जो लगाना है वो लगा लीजिएगा। अब यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ेंगे दोस्तों वो केतु के नक्षत्र पड़ेंगे। केतु के नक्षत्र में अगर बैठा है Rahu तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
अब यहाँ पे शुक्र देवता के नक्षत्र पड़ेंगे, यहाँ पे सूर्य देवता के नक्षत्र पड़ेंगे, ठीक है। तो शुक्र को देख लेना है, सूर्य को देख लेना है। मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया शुक्र की प्लेसमेंट कहाँ कहाँ अच्छी होती है, सूर्य की प्लेसमेंट कहाँ कहाँ अच्छी होती है, मैंने थोड़ी देर पहले आपको चीज़ें समझाई। तो उस तरह से आपने देख लेना है कि शुक्र की प्लेसमेंट क्या है। अगर शुक्र के नक्षत्र में है तो, सूर्य के नक्षत्र में है तो सूर्य की प्लेसमेंट देखनी, जिसके नक्षत्र में है Rahu उसकी प्लेसमेंट देखनी है, अच्छी है या बुरी, ठीक है। अब बात करते हैं Rahu पंचम भाव। Rahu पंचम भाव में बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं एक्सपेक्ट किए जाते हैं क्योंकि त्रिकोण भाव है, यहाँ पे गुरु बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ के जो मेन कारक जो लोग हैं, जो हैं वो गुरु माने जाते हैं। उसके बाद कुछ कालपुरुष कुंडली के हिसाब से देखें तो सूर्य यहाँ के जीवन, क्योंकि सूर्य जीवन देता है और ये चाइल्ड बर्थ का भी भाव होता है पंचम भाव। चाइल्ड बर्थ का भाव है, एजुकेशन का भाव है, यानी बहुत ही सात्विक चीज़ों का, जो चीज़ें आपकी इनर वैल्यूज़ को बढ़ाती हैं उनका भाव है। Rahu यहाँ पे बैठा है, कुछ हद तक संतान से रिलेटेड प्रॉब्लम देता है, संतान हानि भी करवाता है, कुछ न कुछ दिक्कतें दिलवाता है। Rahu पंचम भाव का इसलिए अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि वो संतान के सुखों में या संतान से मिलने वाली सुखों में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। और यहाँ पे बैठा Rahu स्पेकुलेशन के लिए लगभग अच्छा होता है या फिर कोई टेक्निकल स्टडीज रिसर्च के लिए अच्छा माना जाता है, डेटा एनालिसिस ऐसा कुछ। Rahu अब मान लीजिए छठवें भाव में, Rahu सिक्स हाउस में आए, शनि का साइन है ये, दस नंबर साइन कैप्रिकॉन साइन शनि का है। पहला पहला लॉजिक हम लगाएंगे, शनि की प्लेसमेंट देख लेंगे। शनि की प्लेसमेंट मैं फिर से समझा दे रहा हूँ, देखिए आठवें बारहवें में नहीं होने चाहिए और लग और यहाँ पे यहाँ पे वो नीच के हो जाते हैं मेष राशि में, इन सब जगहों पे नहीं होने चाहिए, अदरवाइज और कहीं पे भी होंगे रिजल्ट अच्छा आएगा। लेकिन मोस्टली मे सिंह लग्न की कुंडली में शनि यहाँ पे या यहाँ पे बैठे हों या फिर यहाँ पे बैठे हों तो ही अच्छा रिजल्ट दे पाते हैं, अदरवाइज कोई खास शनि से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते इस, क्योंकि लियो लग्न वालों के लिए शनि जो है बहुत अच्छे प्लैनेट नहीं माने जाते, आपको पता होगा। तो शनि की प्लेसमेंट कहाँ पे नहीं होनी चाहिए वो मैंने बताया, और कहाँ पे बहुत अच्छी वो भी मैंने टिक कर दिया। दसवां भाव, ग्यारहवां भाव और तीसरा भाव, इन सब जगहों पे शनि है तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो पहले साइन वाइज देख लिया आपने। अब यहाँ पे नक्षत्र किसके किसके पढ़ते हैं, सेकंड लॉजिक हम लगाएंगे। नक्षत्र यहाँ पे जो पढ़ते हैं सूर्य, चंद्रमा और मंगल, सूर्य चंद्रमा और मंगल के नक्षत्र यहाँ पे पढ़ेंगे। तो अगेन सूर्य की प्लेसमेंट कहाँ पे अच्छी कहाँ पे बुरी मैंने आपको समझाई है, चंद्रमा की भी मैंने समझाई है, तो उन सब जगहों पे देख लीजिएगा कहाँ पे बैठे हैं सूर्य और चंद्रमा की स्थिति आप देख लीजिएगा, पॉजिटिव है कि नेगेटिव। जिसके भी नक्षत्र में बैठे हो, सूर्य के नक्षत्र में बैठे हो तो सूर्य सूर्य को प्लेसमेंट देखनी है, अगर चंद्रमा के नक्षत्र में बैठे हो तो चंद्रमा की प्लेसमेंट देख लीजिएगा, ठीक है। अगर मंगल के नक्षत्र में बैठे हैं तो मंगल की प्लेसमेंट देख लीजिएगा, कहाँ पे अच्छे हैं कहाँ पे बुरे हैं, मैंने आपको थोड़ी देर पहले चीज़ें समझाते हुए चल रहा हूँ, मैं मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ, आप पीछे जाके जब मैंने मंगल के बारे में समझाया देख सकते हैं।
छठवें भाव का Rahu, सॉरी ये मैं थोड़ा मिस कर गया, बताया नहीं। Rahu छठवें भाव में केस, मुकदमा, लिटिगेशन, दुश्मन के ऊपर विजय, इन सब के लिए अच्छा होता है। Rahu छठवें भाव का दुश्मन पे विजय पाने के लिए अच्छा होता है, कॉम्पिटिटर से जीत, जीत के लिए अच्छा होता है। कहते हैं दुश्मन का भाव है, क्रूर ग्रह यहाँ पे दुश्मन का नाश करते हैं, शत्रु पे विजय दिलाते हैं। इसलिए छठवें भाव का Rahu सर्विस इंडस्ट्री में काम करते हो या फिर कोई भी ऐसा काम जहाँ पे विल पावर की ज़रूरत हो, जहाँ पे हार बोलते हैं ना, बहुत जल्दी हार मान जाते हैं, तो Rahu छठवें भाव का हार, हार नहीं मानने देता। आप कई बार ट्राई करते हो और चीज़ को अचीव करने के लिए पूरी जान लगाते हो। और यहाँ का Rahu बहुत पॉजिटिव रिजल्ट देता हुआ माना है। और यहाँ पे साइन जो पड़ रही मकर, वो भी बहुत अच्छी है। तो वर्क के लिए, वर्क प्रोफेशन के लिए Rahu अगर यहाँ बैठा है सिंह राशि का, तो Rahu यहाँ का Rahu काफ़ी अच्छा सपोर्ट करेगा एज अ वर्क प्रोफेशन। शत्रु पे विजय पाना, कॉम्पिटिटर से आगे निकलना बिजनेस में, इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छी हेल्प करेगा। Rahu सेवेंथ हाउस, Rahu सप्तम भाव का दोस्तों वैसे बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि यहाँ पे रिलेशनशिप की बात आती है, पार्टनरशिप की बात आती है, और Rahu कुछ हद तक छल, भ्रम ऐसा प्लैनेट है जो छल और भ्रम को दर्शाता है और जो माया को दर्शाता है। तो Rahu यहाँ पे बैठेगा तो कहीं ना कहीं पार्टनरशिप को हानि देता है। हाँ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऐसा कोई बिजनेस करते हो जिसमें आप विदेश, विदेशी लोगों से कोई आपका संबंध है या विदेश से कोई संबंध है, तो उसके लिए Rahu यहाँ पे बैठा हुआ अच्छे रिजल्ट देगा, बेनिफिट देगा आपको। और इसका Rahu, ये जो इस एक्वेरियस साइन है Rahu की, Rahu के लिए एरी साइन है, काफ़ी अच्छी साइन है। तो बिजनेस पर्पस के लिए अच्छे है, बिजनेस पार्टनरशिप के लिए कुछ हद तक प्रॉब्लम हो सकता है, मैरिड लाइफ में कुछ हद तक डिस्टर्बेंस दे सकता है। अदरवाइज Rahu की ये प्लेसमेंट हर एक तरीके से मेटरलिस्टिक वर्ल्ड के लिए अच्छी है। शनि की प्लेसमेंट देख लीजिएगा साइन वाइज, नक्षत्र वाइज आप देख लीजिएगा। शनि यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ेंगे मंगल के नक्षत्र पड़ेंगे और Rahu देवता के अपना खुद का उनका नक्षत्र पड़ेगा शतभिषा, यहाँ पे शतभिषा नक्षत्र पड़ेगा। Rahu अपने नक्षत्र में बैठा है, कोई दिक्कत नहीं। मंगल के नक्षत्र में बैठा है तो मंगल की प्लेसमेंट आपको देख लेनी है। बृहस्पति की भी यहाँ पे बृहस्पति का भी यहाँ पे नक्षत्र पड़ेगा, तो नक्ष बृहस्पति की अगर बृहस्पति के नक्षत्र में Rahu बैठा है तो बृहस्पति की प्लेसमेंट देख लीजिएगा, ठीक है। Rahu अष्टम भाव में अगेन दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं वाटर साइन आ गया है, पाइसेस, ये वाटर साइन होता है। वाटर साइन में जैसे मैंने कहा Rahu बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। स्कॉर्पियो में सबसे ज़्यादा बुरा बताया, सेकंड जो मैंने कहा था थोड़ा ख़राब रहता है वो पाइसेस में होता है। और एक तो आठवां भाव Rahu के लिए अच्छा नहीं माना गया। अगर आप किसी खुफिया विभाग में काम करते हो, रिसर्च में काम करते हो, इंश्योरेंस सेगमेंट में काम करते हो, ऐसे कहीं जगह पे काम करते हो जहाँ जिसका संबंध मृत्यु से होता है या छुपा के करने से होता है, सीबीआई जैसे मैंने बताया, या फिर स्पाई, इन सब चीज़ों के लिए रिसर्च कर रहे हो, रिसर्च एनालिसिस बड़े लेवल पे कुछ कर रहे हो, ऐसे जगह, ऐसी चीज़ों के लिए Rahu यहाँ का आठवें भाव का बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। खराब किस लिए है? अचानक घटना दुर्घटनाएं भी देता है, क्योंकि आठवां भाव अचानक घटना दुर्घटनाओं का भी होता है, छुपा भाव है, छुपे हुए दुश्मन, अचानक कोई घटना दुर्घटना, एक्सीडेंट प्रॉब्लम्स, ऐसे इश्यूज देता है, इसलिए Rahu यहाँ का इन सब चीज़ों के लिए नहीं अच्छा है। अदरवाइज रिसर्च के लिए और बाकी चीज़ों के लिए यहाँ का Rahu अच्छा होता है। बारह नंबर है, पहले साइन आपको गुरु की देख लेनी, कैसे देखनी, गुरु कहाँ पे अच्छा है कहाँ पे नहीं अच्छा, मैंने बताया है, आप वो देख सब पहले समझ लीजिए। उसके बाद आपको नक्षत्र देखनी, नक्षत्र जो यहाँ पे पड़ेंगे, गुरु का नक्षत्र पड़ेगा अपना, यहाँ पे शनि का और बुध का नक्षत्र पड़ेगा, तो शनि की प्लेसमेंट देख लेनी है अगर शनि के नक्षत्र में है तो, बुध की प्लेसमेंट देखनी है Rahu अगर बुध के नक्षत्र में है तो, ठीक है। नक्षत्र कहाँ पे क्या कैसे कहाँ पे सॉरी बुध कहाँ पे अच्छा है कहाँ पे बुरा है, शनि कहाँ पे अच्छा है कहाँ बुरा है, मैंने समझाया है पहले आपको इसी वीडियो में, आप स्टार्टिंग से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, अगर आप बीच में से देख रहे हैं तो मैं आपको कह रहा हूँ। Rahu मान लीजिए नौवें भाव में आपके चला, वैसे तो दोस्तों Rahu नौवें भाव में कहते हैं कि ये मृतक मृत्यु स्थान हो जाता है, यहाँ पे Rahu बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाता, लेकिन फिर भी बताऊं आज की जो इंडस्ट्री है, आज का जो चलन है, उस हिसाब से नौवां भाव दूर की यात्राओं से है। तो अगर आप किसी ऐसे किसी ऐसी इंडस्ट्री में काम करते हैं जिसका संबंध ट्रेवल से है, जहाँ पे आपको रोज़ ट्रेवल करना या वी आजकल लोग वी लॉग वगैरह बनाते हैं, ट्रैवल से रिलेटेड आप काम करते हो, कोई भी चीज़ आप जहाँ पे ट्रैवलिंग करते हो या ट्रैवलर्स को ट्रैवलर को डील करते हो, ट्रैवलिंग्स में डील करते हो कहीं ना कहीं, तो उन सब चीज़ों के लिए Rahu अच्छा हो जाता है। अब्रॉड स्टडी के लिए ठीक ठाक हो जाता है। धर्म परिवर्तन बहुत बार ये Rahu कराता है, तो मेरा और पिता से संबंध भी खराब करता है, पिता से जुड़े जो कल्चर होते हैं उसको इंसान अच्छे से निभाता नहीं, कहीं ना कहीं भागता है कल्चर से, उसको लगता है ये सब पुरानी बातें हैं, फालतू बातें हैं, ऐसी चीज़ों को वो ज़्यादा दिल से नहीं लगाता। और इस वजह से Rahu और नौवें भाव का बहुत बार कहते हैं कि ये लोग प्रश्न करते हैं अपने धर्म पे, भगवान पे, तो इस वजह से Rahu नौवें भाव का अच्छा नहीं होता। अब यहाँ पे जो साइन है, एक नंबर है, मंगल की प्लेसमेंट देख लीजिएगा, पहला रूल लगाएंगे साइन वाला, दूसरा रूल लगाएंगे नक्षत्र। यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ेंगे केतु, शुक्र और सूर्य देवता के नक्षत्र पड़ेंगे। जिसके भी नक्षत्र में होगा Rahu उसकी प्लेसमेंट देख लीजिएगा। केतु के नक्षत्र में होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, शुक्र के नक्षत्र में होगा तो शुक्र की प्लेसमेंट देख लीजिएगा, कैसे देखनी है, शुक्र कहाँ पे अच्छे हैं कहाँ पे बुरे हैं वो मैंने पहले बताया हुआ है, ठीक है। सूर्य के नक्षत्र में है तो सूर्य की प्लेसमेंट देख लीजिएगा। Rahu अगर दसवें भाव में है, Rahu दसवें भाव में है, सबसे पहले दो नंबर साइन है, शुक्र की प्लेसमेंट आप देख लीजिए। शुक्र की प्लेसमेंट अगर अच्छी है, और शुक्र की प्लेसमेंट कहाँ अच्छी है वो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, कहाँ पे बुरी है वो भी मैंने आपको बताया है। शुक्र यहाँ पे दोस्तों छः आठ बारह में बैठे हों तो अच्छा रिजल्ट नहीं देंगे, आपको बता दूं कहीं ना कहीं रिजल्ट उतना अच्छा नहीं होगा, अदरवाइज ठीक ठाक रिजल्ट देंगे।
और कहीं पे भी बैठे हो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा अगर शुक्र यहाँ बैठे हों, स्वराशि के, खुद के राशि के होके बैठे हों। यहाँ पे एग्जाल्टेड ज़रूर हो जाते हैं लेकिन रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे उतने, कहीं ना कहीं रिजल्ट दब जाएंगे। और जब वर्गों में Rahu थे मैंने आपको समझाया कि बुध की प्लेसमेंट कैसे देखनी है, बुध कहाँ पे अच्छे हैं कहाँ पे बुरे, मैंने समझाया। पहले Rahu को देख लीजिएगा, पर सॉरी पहले मरकरी को देख लीजिएगा, उसके बाद Rahu की बता दूँ ग्यारहवें भाव में ये ये जो प्लेसमेंट है बहुत अच्छी होती है और लगभग हर तरह के सुख ये प्रोवाइड कराता है, लग्जरी गाड़ियाँ, महंगे महंगे, मतलब जितने डिज़ायर्स हैं वो पूरी कराता है। वैसे ही जैसे कि Rahu दसवें भाव में बहुत अच्छा होता है, वैसे ही ग्यारहवें भाव में भी अच्छा होता है। Rahu दसवें भाव में पदोन्नति कराता है, स्टेटस, फेम, पोजीशन, इन सब चीज़ों को दिलाता है। उसी तरह ग्यारहवें भाव में अगर मैं बात करूँ वहाँ की, यहाँ पे भी अच्छा है। बुध की प्लेसमेंट देख लीजिएगा। Rahu यहाँ पे याद रखिए अगर आद्रा नक्षत्र में बैठा है तो थोड़ी दिक्कत है। ग्यारहवें भाव में Rahu और आद्रा नक्षत्र में बैठा है, आद्रा उसका अपना नक्षत्र है, बट स्टिल उसकी Rahu की जब दशा महादशा चलेगी तो थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि आद्रा नक्षत्र जो है तूफान को दर्शाता है, यानी कि जीवन में बहुत सारी अनस्टेबिलिटी लेके आता है। तो आद्रा नक्षत्र का Rahu जो है थोड़ा सा दिक्कत देने वाला होता है। तो यहाँ पे अगर ग्यारहवें भाव में होने के बावजूद भी Rahu जो कि जो कि सबसे अच्छा प्लेसमेंट माना जाता है, दसवें और ग्यारहवें में Rahu हो तो बहुत अच्छा माना जाता है और बहुत अच्छे रिजल्ट देता भी है। बट यहाँ पे आद्रा नक्षत्र में हो जेमिनाई साइन में तो थोड़ा सा मैं कहूँगा संभाल के, वो दशा अंतर्दशा थोड़ी अब आपके ऊपर नीचे हो सकती है, आपको उसमें ट्रांसफॉर्मेशंस कुछ ना कुछ बदलाव बड़े आपको देखने पड़ सकते हैं। अदरवाइज Rahu यहाँ पे अगर बृहस्पति के नक्षत्र में तो ऑब्वियसली बृहस्पति को देखना पड़ेगा आपको, तो उसको देख लीजिएगा बृहस्पति की प्लेसमेंट कहाँ पे है। Rahu बारहवें भाव में हो, Rahu बारहवें भाव में और जल राशि है, तो पहले आप देख लीजिएगा वाटर साइन आ गई है, तो कुछ हद तक ये Rahu थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है वाटर साइन की वजह से। अब यहाँ पे बात करें प्लैनेट की तो आपको चंद्र को देखना होगा। चंद्र आपका यहाँ पे यहाँ पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि चंद्र देखिए ऑलरेडी बारहवें भाव का स्वामी है, अगर वो छठवें आठवें में बैठ गया तो ऑब्वियसली Rahu ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट नेगेटिव हो गया आपके लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो नक्षत्र पड़ेंगे दोस्तों, नक्षत्र जो पड़ेंगे वो बृहस्पति, बुध और शनि के नक्षत्र पड़ेंगे, यानी बृहस्पति, शनि और बुध के नक्षत्र पड़ेंगे। अगर बृहस्पति के नक्षत्र में है तो बृहस्पति की प्लेसमेंट देख लीजिएगा, छः आठ बारह में ना हो स्पेशली, और नीच के ना हो गुरु, गुरु नीच के होते हैं यहाँ पे स्कॉर्पियो में, और छः आठ बारह तो वैसे भी नहीं होंगे तो अच्छा। तो गुरु की प्लेसमेंट जो है वो छः आठ बारह में ना हो देख लीजिएगा। और अगर शनि के शनि के नक्षत्र में है तो शनि की प्लेसमेंट यहाँ पे या Rahu पे केतु के साथ ना बैठे हो वो ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे नीच के हो जाते शनि, मैंने आपको बताया।
उसके बाद यहाँ पे बुध, बुध की बात मैं करूँगा। Rahu यहाँ पे अगर बुध के नक्षत्र में बैठा है, बुध याद रखिए Rahu केतु के साथ ना बैठा हो, ध्यान दीजिएगा। और बुध जो है इन सब जगहों पे ना हो, ये तो मैंने आपको समझा ही दिया। और बाकी चीज़ें अच्छी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Rahu यहाँ पे रहेगा तो विदेश से संबंधी चीज़ों के लिए अच्छा होता है, विदेश सेटलमेंट के लिए ये भी Rahu अच्छा होता है। बारहवें भाव का Rahu विदेश सेटलमेंट के लिए ये भी अच्छे चांसेस होते हैं, अंतर्दशा दशा में योग बनते हैं विदेश जाने के। तो Rahu बारहवें भाव का Rahu भी अच्छा होता है, आपको बता दूँ। तो इस तरह से आप देखिए पूरी तरह कॉम्बिनेशन को। और अब एक चीज़ लास्ट, ये तो मैंने आपको सारा चीज़ बता दिया कि कॉम्बिनेशन दोस्तों जब भी कॉम्बिनेशन बनेंगे कैसे, शॉर्ट में समझ लीजिएगा। जैसे मान लीजिए Rahu दसवें भाव में बैठा है, पहले देखना है वीनस। वीनस अगर देखिए यहाँ पे, सॉरी दसवें भाव में अगर Rahu बैठा है तो वीनस यहाँ पे, यहाँ पे ना हो, पहली चीज़ तो यहाँ पे भी ना हो तो अच्छा ही है, बट स्टिल चलो यहाँ पे एक बार एक्सेप्टेबल है। और वीनस आ, वीनस दोस्तों आपको बता दूं नीच का होता है छः नंबर, यानी कि यहाँ पे बैठा होगा तो वो नीच का हो जाता है, तो यहाँ पे भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि कॉम्बिनेशन बनेगा कैसे। तो साइन वाइज अगर मैं जैसे पहले मैं साइन से कॉम्बिनेशन देखूंगा, ठीक है। साइन से कॉम्बिनेशन क्या है, Rahu अगर यहाँ पे बैठा है तो वीनस की प्लेसमेंट, जब मान लीजिए वीनस आपका यहाँ बैठा हुआ है तो मेरे पास कॉम्बिनेशन क्या आई, वीनस की कॉम्बिनेशन क्या आएगी, five three ten. Three ten कहाँ से आया, क्योंकि तीसरे भाव का स्वामी है, और टेन कहाँ से आया, वो दसवें का स्वामी, दसवें का स्वामी है, ठीक है। तो वीनस की कॉम्बिनेशन फाइव थ्री टेन आ गई। और अब देखना है, मान लीजिए वो यहाँ पे सूर्य चंद्र मंगल के नक्षत्र में पड़ेंगे, मान लीजिए मंगल के नक्षत्र में है वो, और मंगल मान लीजिए सपोज यहाँ पे बैठा है मार्स, ठीक है। तो मंगल की कॉम्बिनेशन क्या आएगी, मंगल, क्योंकि देखिए मंगल स्वामी कहाँ का, यहाँ का, यहाँ का, तो मंगल की कॉम्बिनेशन क्या आएगी, फोर नाइन और एट आएगी। तो मंगल जो है ये फोर एट का कॉम्बिनेशन नहीं अच्छा होता है। तो मंगल नक्षत्र वाइज देखूंगा मैं, मंगल नेगेटिव हो गया क्योंकि मंगल जिसके नक्षत्र में बैठा है उसकी कॉम्बिनेशन फोर एट आ रही है। लेकिन जिसके साइन में बैठा है वीनस की कॉम्बिनेशन सही है, five ten three ten is good combination for work for profession, ये ठीक ठाक कॉम्बिनेशन है फाइव थ्री टेन। लेकिन फोर एट जो है कहीं ना कहीं मॉम और घर बनाने में दिक्कतें, खुद का मकान बनाने में प्रॉब्लम, इससे इसको दिखाता है फोर एट। तो मार्स की कॉम्बिनेशन मैं कहूँगा नहीं अच्छी है। तो इस इन शॉर्ट मैं कहूँगा कि ये जो Rahu है, अब Rahu की कॉम्बिनेशन क्या आ गई, Rahu की कॉम्बिनेशन आपको जो मिलेगी वो ऐसी ही मिलेगी फाइव थ्री टेन फोर। अब इसमें हम ये समझेंगे कि Rahu फिफ्टी परसेंट लगभग ये सही है, फिफ्टी परसेंट खराब है in terms of name fame. ये बहुत अच्छा Rahu नहीं कहा जा सकता, बट ठीक ठाक Rahu है। टॉरस साइन है तो Wealth के लिए Wealth होल्डिंग साइन है, पैसा कहीं ना कहीं से ये जुगा, मतलब पैसा इंसान बनाएगा अपने अपने वर्क प्रोफेशन में पैसा अच्छा बना लेगा कि टॉरस साइन जो होती है वो होल्डिंग Wealth को दर्शाती है। और फाइव थ्री टेन जो कॉम्बिनेशन आए, आदमी क्रिएटिविटी से आदमी शिक्षा से, किसी को पढ़ा के, किसी क्रिएटिविटी से, ऐसे ऐसे किसी सेगमेंट से बहुत अच्छा पैसा बना सकता है। कम्युनिकेशन से, मार्केटिंग से, सेल से बहुत अच्छा पैसा कमा सकता है, क्योंकि फाइव थ्री टेन का कॉम्बिनेशन है यहाँ पे, तो वो अच्छा रिजल्ट देगा। और फोर एट जो है, मतलब इस इंसान को जब Rahu की दशा अंतर्दशा में घर लेने के रिलेटेड दिक्कतें आएंगी, यानी कि प्रॉपर्टी बनाने से रिलेटेड दिक्कतें आ सकती हैं। तो इस तरह से आपको Rahu को समझना होता है। ये मैंने आपको प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग दी कि देखना कैसे है, ठीक है। उसी तरह मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया दोस्तों, Rahu रिलेशन लव अफेयर्स के लिए नहीं अच्छा होता। Rahu हमेशा पैसे, Wealth, गाड़ी, बंगला, डिज़ायर्स के लिए अच्छा होता है, मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड के लिए अच्छा होता है। उसके सारे कॉम्बिनेशंस यहाँ पे मैंने मेंशन किए, बैड कॉम्बिनेशन भी मेंशन किए हैं। जहाँ टू है वहाँ मतलब पैसे की बात हो रही है, जहाँ जहाँ टू है पैसा है, ठीक है। जहाँ पे टेन है वहाँ पे प्रोफेशन है, जहाँ पे छः है वहाँ पे जॉब है, जॉब प्रोफेशन। सिक्स इलेवन आ गया जॉब, यानी कि इस जो भी एफर्ट डालेगा थ्री सिक्स इलेवन उससे बेनिफिट होगा। वन टेन इलेवन यानी कि आदमी के स्टेटस और पोजीशन पावर बहुत अच्छी होगी। वन टू इलेवन पैसा अच्छा होगा। तो इस हिसाब से आपको समझना है, ठीक है। सिमिलरली आप देखोगे वन एट ट्वेल्व आ गया, यहाँ पे देख रहे हैं ना, दो भाव मैंने हमेशा कहा, दो त्रिक भाव, छः बारह, आठ बारह, छः आठ, छः बारह, ये बैड कॉम्बिनेशन है। तो Rahu का कॉम्बिनेशन अगर ऐसा आ रहा है ज़्यादा, यानी कि नक्षत्र वाइज भी ऐसे ही आ रहा है और साइन वाइज भी ऐसा ही आ रहा है आपका, तो आपका Rahu जो है वो कम्प्लीटली नेगेटिव है, अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। और अच्छे कॉम्बिनेशन में आ रहा है तो बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो ये पहले समझना है। और कुछ बातें समझने योग्य हैं, जैसे कि शनि की दृष्टि अगर Rahu पे है तो अगर शनि अच्छा भी है और शनि की दृष्टि है Rahu पे, तो उसकी जो ग्रेस होती है, Rahu की जो स्पीड होती है, ब्लास्ट होता है उसके अंदर, बोलते हैं ना Rahu ब्लास्ट के साथ एक सक्सेस देता है, वो नहीं हो पाता, धीरे धीरे सक्सेस देता है, बहुत फास्ट नहीं दे पाता, क्योंकि शनि की दृष्टि उस पर होती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।